हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आज जो हम वीडियो बनाने जा रहे हैं ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खास तौर पे Forester के जो एस्पिरेंट तैयारी कर रहे हैं फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट की उन बच्चों के लिए। रिसेंटली JKSSB ने, अगर मैं सीक्वेंस की बात करूं तो अगस्त महीने में ये कहा था कि सितंबर में आप लोगों का जो है फिजिकल कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसको लेके मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने की बात करी गई थी। तो बच्चे उस टाइम पे भी प्रोसेस में थे। फिर एक नोटिस आता है कि आपका जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है या PET है ये पोस्टपोन कर दिया जाता है अक्टूबर महीने के लिए। और बच्चे फिर उसके बाद एक प्रॉपर फॉर्मेट है जिसको लेके टेस्ट करवा रहे हैं, फॉर्मेट तैयार कर रहे हैं। और ये जो Forester का पोस्ट है इसका फिजिकल टेस्ट इतना आसान नहीं है। इसमें 25 किलोमीटर जो है आपको एक वॉकिंग टेस्ट होगा जो 4 घंटे चलना है, जिसके लिए बच्चे दिन रात प्रैक्टिस कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और अपने आप को मेंटली इस तरीके से प्रिपेयर करके कर रहे हैं कि अक्टूबर महीने में अगर ये फिजिकल टेस्ट होता है या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट कंडक्ट करवाया जाता है तो वो उसमें क्वालिफाई कर लेंगे। अब थोड़े दिन पहले कैट का एक ऑर्डर सर्कुलेट होना शुरू हुआ बहुत सारी वेबसाइट्स पे या फिर बहुत सारे अगर हम बात करें अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे, जिस पे लिखा गया था कि इस पूरे प्रोसेस पे, Forester के प्रोसेस पे, रिक्रूटमेंट प्रोसेस पे एक स्टे लगा दिया गया है अगली हियरिंग तक। अब बच्चे इस डायलेमा में, इस Confusion में हैं कि क्या ये जो मेहनत कर रहे हैं, क्या ये जो तैयारी कर रहे हैं Forester पोस्ट के लिए, इसका फिजिकल जो टेस्ट है ये अक्टूबर महीने में कंडक्ट होगा या नहीं। बहुत सारे बच्चों ने मेहनत करके, मतलब मेहनत अगर मैं बात करूं फिजिकल की तो वो कर ही रहे थे, उसके बाद हॉस्पिटल्स में जाके सीएमओ के साइन करवा के, हर एक टेस्ट करवा के अपना मेडिकल भी जो है बना लिया है। अब बच्चों का यहाँ पे पहला सवाल जो वो हम लोगों से पूछ रहे हैं वो ये पूछ रहे हैं कि सर हम लोगों ने मेडिकल बना दिए, कितने टाइम तक वैलिड रहेगा। दूसरा कि सर हम लोग जो इतनी तैयारी कर रहे हैं, जो इतनी हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, और वो प्रैक्टिस हम लोग खुद देखते हैं, लाइब्रेरी के पास सामने ग्राउंड है, परेड ग्राउंड में बच्चे जो मेहनत करते हैं तीन तीन चार चार घंटे रोज प्रैक्टिस करना आसान नहीं है। तब यहाँ पे बच्चों को जो है एक क्लैरिफिकेशन चाहिए, और ये क्लैरिफिकेशन कहीं ना कहीं सिर्फ JKSSB ही इस समय बच्चों को जो है वो दे सकता है कि क्या JKSSB जो PET PST conduct करवाना है ये अक्टूबर महीने में ही कंडक्ट होगा या ये डिले होगा, क्योंकि जब से कोर्ट का ऑर्डर आया उसके बाद से JKSSB की तरफ से कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है अभी तक। हमारे एंड से हम लोगों ने को पता करने की कोशिश करी लेकिन एक क्लियर पिक्चर जो है वो नहीं मिल पा रही है। तो बच्चे जो हमसे पूछ रहे हैं तो यही सवाल सेम बच्चों के बिहाफ पे हम लोग भी जो है अब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को और JKSSB को ही पूछेंगे कि ये जो फिजिकल है ये होगा या कब कंडक्ट करवाया जाएगा, इस पे एक क्लियर पिक्चर मिल जाए, क्योंकि जो नेक्स्ट हियरिंग है क्या वो हियरिंग प्रीपोन करवाने की कोशिश की गई है या नहीं करी गई है। तो ये अगर चीज़ें क्लियर हो जाती हैं तो बच्चों को थोड़ी सी आसानी हो जाती है, क्योंकि वो बहुत एफर्ट डाल रहे हैं ये 25 किलोमीटर की तैयारी में, और इसके बाद आके वो बेचारे पढ़ते भी हैं। तो यहाँ पे ये इनका हक बनता है कि इनको एक क्लियर पिक्चर जो है वो मिले कि क्या ये PET PST एक ऑफिशियल ट्वीट ही अगर JKSSB कर देता है इस समय कि ऑन टाइम होगा, डिले होगा, तो एक ना इंसान की रिदम जो बनी है वो मेंटेन रहती है। उनको जो ये अभी डिमोटिवेट हो रहे हैं वो एक मोटिवेशन मिल जाएगी अगर JKSSB इस चीज़ को क्लियर करवा देता है तो। तो Forester के जितने भी बच्चे हैं PET PST के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों को हम लोगों ने ये कहा था कि आप लोग फिलहाल जब तक ऑफिशियल कुछ भी नहीं आ रहा तब तक इसको कंटिन्यू रखो, अपनी तैयारी को उसी तरीके से चलाओ जैसे आप लोग चला रहे हो, क्योंकि 25 किलोमीटर आसान नहीं है। बहुत सारे बच्चे अभी अपने आप को 10-15 किलोमीटर तक पहुंचा चुके हैं, तो आप प्रैक्टिस कंटिन्यू रखो। लेकिन यहाँ पे रिक्वेस्ट JKSSB से ये भी है कि आप लोग अगर पॉसिबल है तो एक ऑफिशियल ट्वीट करके ही, अगर आप लोगों को ऑफिशियल नोटिस नहीं निकालना तो आप एक ट्वीट करके ही बच्चों को इन्फॉर्म कर दीजिए कि ये कब होगा, कोर्ट केस का क्या इम्पैक्ट इस पे हो सकता है। प्रेस रिलीज की अगर हम बात करें तो बहुत बार पहले निकलती थी JKSSB के एंड से, तो वैसे ही कुछ करके आप लोग इस चीज़ को क्लियर कर दीजिए ताकि बच्चे जो हैं वो उसी तरीके से तैयारी अपनी कंटिन्यू कर सकें। तो ये जो Confusion है ये ख़त्म हो जल्द से जल्द। और हम लोगों की अगर बात करें, देखो हम लोग डे वन से जब से चैनल शुरू हुआ है हम लोग हर एक रिक्रूटमेंट की कोशिश करते हैं जो जल्द से जल्द खत्म होकर बच्चों के हाथ में अपॉइंटमेंट लेटर पहुंचे। फिर वो JKPSI का पेपर हो, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का हो या कोई भी पेपर हो, सेम हम लोग उम्मीद करके बैठे हैं Forester का भी जल्द से जल्द फिजिकल कंडक्ट हो जाए और उसके बाद जल्द से जल्द एग्जाम कंडक्ट होके बच्चों के हाथ में अपॉइंटमेंट लेटर मिले और बच्चे आगे बढ़े। अब ये जो डिले होता है ये किस वजह से होता है, क्यों होता है? क्योंकि Forester रिसेंट पोस्ट नहीं है, ये पहले एक बार भी आई है और उसके बाद 2019 में विड्रॉ होकर फिर ये एडवर्टाइज करी गई थी और आज 2024 चल रहा है यहाँ पे। तो ये पोस्ट के लिए बच्चे जो मेहनत कर रहे हैं उनका हक बनता है कि ये जल्द से जल्द खत्म हो और जो भी बच्चा इसमें डिजर्विंग कैंडिडेट है उसके हाथ में जॉब आए। इसके साथ साथ ही अब जैसे JKP CONSTABLE की बात की जाए तो इसका सिलेबस अभी तक आउट नहीं करा गया है JKSSB के द्वारा। बहुत टाइम से ये ढाई तीन महीने का टाइम अब इस पोस्ट को भी एडवर्टाइज करे होने वाला है, अभी तक सिलेबस आउट नहीं करा हुआ। Forester के साथ ही एक फॉरेस्ट इंस्पेक्टर की पोस्ट भी थी जिसका भी सिलेबस अभी तक एग्जाम मतलब कब होगा पता नहीं, लेकिन काफी टाइम हो चुका है इस रिक्रूटमेंट को आउट करे हुए, लेकिन उसका सिलेबस आउट नहीं करा गया। तो यहाँ पे ये रिक्वेस्ट है कि अगर कोई पेंडिंग सिलेबस पड़े हैं, अगर JKSSB तक पहुंच चुके हैं तो उसको भी एडवर्टाइज कर दें ताकि बच्चे तैयारी उसको शुरू कर दें। तो ये सबसे पहली चीज़ है कि एक बच्चों को क्लियर पिक्चर मिलना बहुत ज़रूरी है। हमारे एंड से हम बच्चों को बस यही सजेस्ट करेंगे कि आप लोग जैसे कर रहे हो उसको कंटिन्यू रखें जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आता। और JKSSB से यही रिक्वेस्ट है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से ये रिक्वेस्ट है कि जल्द से जल्द एक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट या प्रेस रिलीज की फॉर्म में, ट्वीट की फॉर्म में, किसी भी तरीके से आप लोग बच्चों तक ये पहुंचा दें, या फिर आप डायरेक्ट एडमिट कार्ड रिलीज करके ही बच्चों तक पहुंचा दें कि आपका एग्जाम ये होगा, कब होगा, किस तरीके से होगा, जैसे पहले निकाले गए थे तो बच्चों को एक आइडिया मिल जाता है, क्योंकि एक अननेसेसरी पैनिक जो है वो क्रिएट हो रहा है यहाँ पे स्टूडेंट्स में। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। बाकी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे, और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा जितना से ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग कर सकते हैं, ताकि ये वीडियो हायर अथॉरिटीज़ तक भी पहुंचे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आपसे जल्दी नए लेक्चर के साथ। Bye bye, take care, all the very best.